UPSC Current Affairs programme में आपका स्वागत है। हम चर्चा करेंगे विदेशी विश्वविद्यालयों के भारत में आने के बारे में। विश्वविद्यालय अनुदान आयोग ने हाल ही में नए मसौदा नियमों को सार्वजनिक किया है। नियमों के अनुसार विदेशी विश्वविद्यालयों और शैक्षणिक संस्थानों को जल्द ही भारत में परिसर की स्थापना और संचालन करने की अनुमति दी जा सकती है। नियमों के तहत शीर्ष 500 वैश्विक रैंकिंग वाला विदेशी विश्वविद्यालय या अपने गृह क्षेत्राधिकार में प्रतिष्ठित विदेशी शैक्षणिक संस्थान ही भारत में परिसर की स्थापना और संचालन करने के लिए आवेदन कर सकता है। विदेशी शैक्षणिक संस्थान को भारत में परिसर की स्थापना और संचालन करने के लिए आवेदन विश्वविद्यालय अनुदान आयोग को करना होगा। नए नियमों में यह कहा गया है कि विदेशी परिसर घरेलू और विदेशी छात्रों को प्रवेश देने के लिए अपनी स्वयं की प्रवेश प्रक्रिया और मानदंड विकसित कर सकता है। इसके पास अपनी फीस संरचना तय करने की भी स्वायत्तता होगी और भारतीय संस्थानों पर लगाए गए किसी भी फीस कैप का सामना नहीं करना पड़ेगा। हालांकि इन विदेशी परिसरों की फीस उचित और पारदर्शी होनी चाहिए। इसके साथ ही इसे भारत और विदेश से faculty और स्टाफ की भर्ती करने की भी स्वायत्तता होगी। हालांकि ऐसे विश्वविद्यालय और कॉलेज अध्ययन के ऐसे किसी भी कार्यक्रम की पेशकश नहीं कर सकते हैं जो भारत के राष्ट्रीय हित या भारत में उच्च शिक्षा के मानकों को खतरे में डालता है। ऐसे विश्वविद्यालय और कॉलेजों को धन की सीमा पार आवाजाही की भी अनुमति होगी। आपको बता दें कि राष्ट्रीय शिक्षा नीति के तहत दुनिया के शीर्ष 100 विश्वविद्यालयों को विधायी ढांचे के माध्यम से भारत में संचालित करने की सुविधा देने का प्रावधान है, जबकि UGC का मसौदा शीर्ष 500 वैश्विक रैंकिंग वाले या अपने देश में प्रतिष्ठित माने जाने वाले विश्वविद्यालयों को अनुमति देता है। विदेशी विश्वविद्यालयों और शैक्षणिक संस्थानों को भारत में परिसर की स्थापना की अनुमति देने का मकसद भारत को वैश्विक शिक्षा केंद्र के रूप में बढ़ावा देना है। इस कदम का एक और मकसद विदेशी मुद्रा के नुकसान को बचाना भी है। चीनी छात्रों के बाद अमेरिका, ब्रिटेन और ऑस्ट्रेलिया जैसे देशों में विदेशी छात्रों की सबसे बड़ी श्रेणी भारतीयों की है। विदेश मंत्रालय के आंकड़ों के मुताबिक 2022 में करीब 13 लाख छात्र विदेश में पढ़ रहे थे। वहीं आरबीआई के अनुसार वित्त वर्ष 2021-22 में छात्रों को विदेश जाने के कारण विदेशी मुद्रा में 5 बिलियन रुपए का नुकसान हुआ है।
हिंदी में UPSC की तैयारी से संबंधित प्रोग्राम्स को देखने के लिए सब्सक्राइब करें StudyIQ IAS Hindi.